असलाम लेकुम मैं हलीम आदल शेख की वाइफ दुआ भुटो मेरा बेटा हलीम आदल शेख का बेटा कामिल हलीम शेख हम आप सबसे पूछना चाहते कहा हैं वो इदारे मेरे शोहर को फ्रेश में ले ले थे उनकी जान को खत्रा है पहले उनसे सिक्योर्टी ली गए उसके ब किसी तरह से बड़े बड़े जो डाकू बैठे हुए पहले उन्हें तो गिरखतार करो मेरे शोहर का यह कुसूर्ट था कि वह अवाम के लिए बात करते थे इन माफिया का चेहरा बेनकाब करते थे मैं सारे अदारों से पुछना चाहते हूं आप सब कहा हैं मेरा बच्चा क जान को खत्रा है उनकी जान को खत्रा है मेरे शोहर को अगर कुछ भी हुआ हली मादल शेह को कुछ भी हुआ तो मैं इस पूरी माफिया को चोड़ू कि लिए इस जर्दारी माफिया यह मुराद अलीशाफ यह पूरी इंपॉर्टिट हुकूमत जिस तरह से उन्हें होटल स साथे तीन बजे गिरफतार किया जाता है और उनको गायब कर दिया जा रहा है कहां है मेरे शोहर कहां है हली मादलशे कहां है इनके वाले साथ मैं सारे दारों से पूछना चाहते हूं मैं सारे दारों से सवाल कर रही हूं मैं जजिस सवाल कर रही हूं मैं पूरी इस लो से सव पिर उनकी जान को खत्रा उनको त्रेश दिये जाते और अब जिस तरह से उन्हें घायब कर दिया गया है क्या वो गुंडे थे जो गुंडे हैं पहले आप उनको तो गिरफतार करो मेरे शोहर को अगर कुछ भी हुआ तो मैं इस माफिया को छोड़ूँगी मैं इस पूरी इंपॉर्टेड हुकूमत को नहीं छोड़ूँगी जिस तरह से 15-20 लोग आते हैं और उन्हें होटल से निकाल के ले जाते हैं मेरा सवाल है सबसे मैं पूछना चाहती हूँ वो कहा है मुझे बताया जाए मेरे बेटे को बताया जाए हली मादलशे के बेटे को बताया जाए कहा है वो आप उनकी जुबान बंद नहीं कर सकते मुझे भी त्रेट जिये थे इन माफिया उने जर्दारी माफिया ने इस मुराद निशाने मेरी गाड़ी रोके मेरे बच्चे का